AK Mishra जो कि पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं, आपका ऑब्जेक्शन लूंगा मैं, एके आपका ऑब्जेक्शन लूंगा, आप रहें संयम के साथ में।
के
एक ही चीज बोलूंगा
एके,
मुश्किल हालात होते हैं
एक लाइन में कि
क्या अब हम
तो जनता को
ऐसे
डिसाइसिव हुए हैं या नहीं हुए हैं?
भी सजग रहने की जरूरत
नहीं नहीं देखिए,
कैप्टन चौहान ये कहना चाहते हैं कि हमें डिसाइसिव होना पड़ेगा, क्या हम डिसाइसिव हुए हैं या नहीं हुए हैं?
होती है। हम।
नहीं नहीं देखिए, मैं एक ही लाइन बोलूंगा क्लोजिंग कमेंट में कि ऐसे चुनौतीपूर्ण समय में भारत के लोकतंत्र ने, और मैं किसी पार्टी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि ये केवल एक राजनीतिक पार्टी की उपलब्धि नहीं है, भारत के लोकतंत्र ने और लोकतंत्र के जितने भी अवयव या कंपोनेंट होते हैं, सेना हो गई, पब्लिक हो गई, पक्ष हो गया, विपक्ष हो गया, पुलिस हो गई, इतना जबरदस्त प्रदर्शन किया है इन तीन दिनों में। इसीलिए तो हम बोलते हैं कि हम महान है, हमारा लोकतंत्र महान है, भारत देश महान है।
हम्म
यही दिखाता है नेशनल इंटीग्रिटी, यानी अनेकता में एकता जो है वो ये इन तीन दिनों में पूरी दुनिया को दिख गई। हमारे मत अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन चुनौतीपूर्ण समय में देश के लिए सब लोग एकीकृत तरीके से काम करते हैं। मैं सबको बधाई देता हूं। ये सफलता केवल भारतीय जनता पार्टी या भारत सर, भारत सरकार का कॉन्सेप्ट क्या है सर? 120 करोड़ लोग उसमें निहित है, पक्ष विपक्ष हर अवयव हर अंग भारत सरकार में निहित है। तो केवल ये बोलना कि बीजेपी भारत सरकार है, ये कॉन्सेप्ट गलत है सर।
हम्म
भारत सरकार का मतलब है 120 करोड़ लोगों का संगम, जिसमें पक्ष विपक्ष सेना वगैरह सब है। तो ये एक संगठित रूप से ये प्रयास था।
ठीक है, अब हिलाल जी, अब हिलाल जी के पास चलते हैं, हिलाल जी के पास में चलते हैं।
ये बहुत अच्छी बात कही आपने, ये बहुत अच्छी बात कही आपने।
एक मिनट कर्नल चौधरी, हिलाल जी के पास में चलते हैं। एक minute colonel Chaudhary. Wing commander Abhinandan की वापसी होने वाली है, 24 घंटे के अंदर ही यह खबर आप तक आ जाएगी। ठीक है, एक है, अब आपसे एक सवाल है। चूंकि ये कहा जा रहा है कि पुलवामा का राजनीतिकरण किसी ने किया, पुलवामा के बाद एयर स्ट्राइक का राजनीतिकरण किया और विंग कमांडर अभिनंदन का भी राजनीतिकरण किया गया, ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है कि हमारी फोर्सेस जो है उसका भी राजनीतिकरण करने की कोशिश की जा रही है। मैं आपसे एक चीज समझना चाहूंगा, इससे पहले हिंदुस्तान ने बड़ी बड़ी जंग लड़ी है, उन्नीस सौ बासठ, पैंसठ, इकहत्तर, निन्यानवे, ऐसी ऐसी बड़ी जंग लड़ी है। क्या इन सभी वक्त में भी राजनीतिकरण हुआ था? नंबर एक, अगर राजनीतिकरण हुआ था, जो भी स्टैब्लिशमेंट में था, क्या उसने इसे पॉलिटिकली इनकैश किया था? सवाल नंबर दो। और सवाल नंबर तीन ये कि क्या वाकई ऐसे हालात को पॉलिटिकली इनकैश किया जा सकता है? क्योंकि मेरा मानना तो यह है कि एस्टैब्लिशमेंट में जो भी होता है एकाएक स्वतः स्फूर्त भावनाएं उनके साथ में जुड़ने लगती हैं अगर मजबूत स्टेट्समैन बन करके कोई ऐसा डिसाइसिव काम करता है तो।
राशिद, देखिए आपकी बात सही है, मैं बताता हूँ, लाल बहादुर शास्त्री जी जब हमारे,
देखिए, एक बात एक बात बहुत स्पष्ट है, इससे पहले भी जब जब जंग हुई है, हर जंग के बाद भारत के प्रधानमंत्री को उसका श्रेय मिला है।
हाँ
वो इंदिरा गांधी जी के समय में भी मिला है, वो अटल बिहारी
ठीक है, हाँ ठीक है,
ठीक है सर, ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा
वाजपेयी जी के समय में भी मिला है।
ठीक है,
ट्रिकी है सर, क्वेश्चन ट्रिकी है
मैं एक बात बहुत विनम्रता के साथ, निवेदन के साथ कहूंगा, अगर किसी भी बात का अपयश भारत के प्रधानमंत्री के हाथ होगा, पुलवामा के बाद अगर विपक्ष भारतीय जनता पार्टी
दो चीजों में बड़ा अंतर है, श्रेय मिलना और श्रेय लेना।
राकेश जी, हाँ
से कांग्रेस कांग्रेस पार्टी अगर प्रश्न करेगी,
एक एक दूसरा
सर, जवाब ये नहीं है
नरेंद्र मोदी
श्रेय देता है और
क्वेश्चन का
जी से प्रश्न
आप
जो
राकेश जी,
इंतजार भी
पूछा गया है
करेगी, तो आज
राकेश जी,
नहीं करते।
क्यों नहीं इस बात का
अरे कुछ
वो,
श्रेय वो दे रही
इंतजार तो
नहीं नहीं नहीं,
हाँ
है कि
कीजिए,
वो प्रिंसिपल बेस्ड है
नरेंद्र मोदी जी की सरकार
विपक्ष को कुछ बोलने
सर,
के नेतृत्व के कारण
राकेश जी, हिलाल
तो दीजिए।
प्रिंसिपल
जिस प्रकार
जी,
आप
की
बेस्ड क्वेश्चन है, वो
विपक्ष को
हाँ
आज ये स्थिति निर्मित हुई है, इसने
बोलने देंगे नहीं,
डिबेट बेस्ड नहीं
भारत का
खुद श्रेय देंगे,
है।
सर स्वाभिमान के साथ ऊंचा
ठीक है,
खुद सीना ठोकेंगे,
किया है।
राकेश जी, हिलाल जी, अब आप लोग रुक जाइए, एक एक को जवाब देने दीजिए।
खुद जो है अपने नैरेटिव्स तैयार करेंगे और भी कहेंगे कि आपको जो है वो श्रेय नहीं मिला।
हाँ ठीक है लाल भाई, ठीक है लाल जी,
राशिद देखिए, मैं आपको बताऊं, लाल बहादुर शास्त्री जी जब थे और देश के ऊपर संकट आया था तो उन्होंने भी जय जवान जय किसान का नारा दिया था। क्या वो पॉलिटिक्स था? इंदिरा गांधी भी वार शुरू होने के पहले वार के बीच में जनता से मुखातिब हुई थी, तो क्या वो एक पॉलिटिकल इशू था या अपना वो पॉलिटिकल गेम प्लान कर रही थी? मेरे कहने का मतलब कॉन्सेप्चुअली ये है कि जब वॉर होती है या कोई संकट आता है तो कोई भी प्रधानमंत्री या पक्ष या विपक्ष के जो भी नेता हैं, उनकी जिम्मेदारी केवल ये नहीं होती है कि वो केवल सेना के साथ ही इंगेज रहें, उनकी जिम्मेदारी ये भी होती है कि वो जनता से मुखातिब हो, जनता को जरूरत के हिसाब से जानकारी दे, उनके मनोबल को, उनके मनोबल को हमेशा ऊंचा रखें। यही चीज अगर प्रधानमंत्री मोदी जी ने आज की डेट में किया तो उसके ऊपर ये क्वेश्चन मार्क क्यों? अगर प्रधानमंत्री मोदी जी के ऊपर क्वेश्चन मार्क उठ रहा है तो इसका मतलब है क्या हम लोग इतने बेगैरत हो गए हैं कि लाल बहादुर शास्त्री जी के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे कि जी जब वार हो रहा था, ये था, प्रॉब्लम थी, तो जय जवान जय किसान क्यों दिया?
शायद हिलाल जी आपकी इस बात को रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे।
देखिए, वॉर में एक बहुत ब्रॉडर लेवल पे जिम्मेदारी होती है एक नेता की, और हर मोर्चे पे उस नेता को लड़ना होता है।
हिलाल जी शायद आप रिस्पॉन्ड, हाँ एक ही अपनी बात पूरी कर लें, उसके बाद हिलाल जी आप रिस्पॉन्ड कीजिएगा।
ये फर्क है, इस फर्क को समझिए।
हाँ ठीक है, ठीक है हिलाल भाई, राकेश जी, विभा जी, आप तीनों ही सुधीजन, एक बार जरा एक तटस्थ पत्रकार को भी सुन लीजिए। एक ही आप बोल सकते हैं, आपका कोई ऑब्जेक्शन था बीच में?
देखिए, मैं आपको बताऊं, ये तीन दिन में जो इतना महान काम हुआ है, इसके लिए सरकार, विपक्ष और सवा सौ करोड़ की जो जनता है, सेना, हर एक आदमी को मैं बधाई दूंगा, सबका कंट्रीब्यूशन है। फर्क मैं ये देख रहा था, जिस हिसाब से बीजेपी के नेता और कांग्रेस के नेता आपस में छीना झपटी मचाए हुए हैं, मैं एक बड़ा टेक्निकल चीज बोलता हूं सर, एक जब गवर्नमेंट होती है, कोई भी प्राइम मिनिस्टर है, उसका काम केवल ये नहीं है कि वो पूरा सेना की गतिविधियों को मैनेज करे, उसका काम ये भी होता है कि उसका बिहेवियर ऐसा हो कि देश पैनिक ना हो, देश में कियास्क ना हो। हिलाल साहब जो चीज बोल रहे हैं, ये क्यों नहीं किया, ये करना चाहिए था, जो हिलाल साहब बोल रहे हैं वही ठीक काम पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कर रहे थे।
हमने कब कहा, हमने कब किया?
पूरा पाकिस्तान में एकदम कियोस्क मच गया सर, सारे हवाई अड्डे वहां के बंद हो गए।
हमारे मुंह में शब्द मत रखिएगा, हमारे मुंह में कोई भी शब्द मत रखिएगा, हमने कोई प्रश्न नहीं किया है,
एक बहुत रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर एक लीडर को करना
ठीक है,
हमारे मुंह में कोई शब्द मत
होता है ताकि
ठीक है,
रखिए।
देश में पैनिक स्थिति ना आए।
आप आप अपना नैरेटिव अपने हिसाब
ये चीज
उपेंद्र पांडे भी बोलना
से तय कीजिए,
इमरान खान कर रहे थे,
चाहते हैं, लेकिन उससे
हमारा
आपने देख लिया
पहले उपेंद्र जी आ रहा हूं, उपेंद्र आ
नाम लेकर के मत तय कीजिए आप।
कंडीशन क्या है।
रहा हूं आपका। ठीक है हिलाल जी, आप रिस्पॉन्ड उठाया है। लाल बहादुर शास्त्री ने भी जय जवान जय किसान का युद्ध के बाद में नारा दिया था।
राशिद साहब जी, राशिद साहब देखें, बहुत
युद्ध में जाने से पहले उस वक्त की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने भी जनता से मुखातिब होना बेहतर समझा था, तभी पॉलिटिकली इनकैश करने की कोशिश की गई थी और इकहत्तर के बाद ही आयरन लेडी के तौर पर उन्हें प्रोजेक्ट भी किया गया था। क्या उन सबको भी खारिज कर देंगे हम लोग?
राशिद साहब देखिए, हम एक बात को फिर से स्पष्ट कर दें कि जिस वक्त संकट की घड़ी होती है, जिस वक्त देश के लिए आपको रक्षा का काम करना होता है, उस वक्त देश को प्रधानमंत्री की जरूरत होती है। और प्रधानमंत्री के साथ पूरा विपक्ष खड़ा हुआ है। हर एक ने कहा कि नहीं, आप जो करेंगे, जैसा लेंगे, जो निर्णय करेंगे, हम आपके साथ हैं। <clears throat> जब सेना की कार्रवाई हुई तो सबने उसकी भी तारीफ की, लेकिन जब प्रधानमंत्री जो है वो भारतीय जनता पार्टी के नेता बन जाते हैं और उसके बाद वो भाषण देते हैं, उसके बाद के वो कार्यक्रम में जाते हैं और वहां के ऊपर राजनीतिक भाषणों को देते हैं, वहां ये इस सेना के पराक्रम को अपने नाम से लेते हैं, तब विपक्ष बोलता है। प्रधानमंत्री की मुखालफत कभी किसी ने की ही नहीं। ये जो है यहां पर प्रधानमंत्री को समझना चाहिए कि कुछ दिनों के लिए उन्हें सिर्फ प्रधानमंत्री रहना चाहिए था, कुछ दिनों के लिए उन्हें देश का नेतृत्व करना चाहिए था। भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को पांच छह दिन के लिए अगर वो पीछे छोड़ देते तो ऐसी कोई मुसीबत नहीं आ जाती। कुछ दिनों के लिए प्रधानमंत्री को सहनशीलता दिखानी चाहिए थी, विपक्ष क्या कह रहा है उसको सुनना चाहिए था। एक मर्तबा विपक्ष को साथ में बैठ के बात करनी चाहिए थी प्रधानमंत्री की तरह। हमारे प्रधानमंत्री जो है इंतजार करते रहे हम सब लोग कि हमारे प्रधानमंत्री कभी तो आएंगे और हमसे बात करेंगे, लेकिन जब भी आए तो भारतीय जनता पार्टी के नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी आए, प्रधानमंत्री को तो हम लोग ढूंढते ही रह गए। प्रधानमंत्री अगर आते और कोई भी इस तरह की बात कहता तो निश्चित रूप से आपके सवाल जायज थे। वहां प्रधानमंत्री ही तो हम ढूंढ रहे थे। जिस वक्त पुलवामा की घटना हुई तो हम प्रधानमंत्री को ढूंढ रहे थे, लेकिन उस वक्त नरेंद्र मोदी जी को नरेंद्र मोदी बनने में ज्यादा आ, समझ में आ रहा था। वो उस वक्त नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी के नेता बने हुए थे। तो अगर हम ये सवाल करते प्रधानमंत्री जी आइए, तो क्या गलत कहा इसके अंदर?
हम्म
क्या गलत हमने सवाल कर लिया? क्या देश के संकट में हम प्रधानमंत्री को
नहीं
मैं बता रहा हूँ सर।
अपने नहीं
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
आपका अलग है
याद करेंगे? क्या देश
शायद राकेश जी को
हिलाल भाई, आप
के संकट के वक्त हम
राकेश जी को रिबटल का मौका देना
प्रधानमंत्री राहुल गांधी
प्रधानमंत्री के पास नहीं
चाहिए।
में खोज रहे हैं,
जाएंगे?
कर्नल साहब आ रहा हूं।
इसलिए आपको प्रधानमंत्री नहीं मिल पा रहे हैं।
हाँ, राकेश जी, राकेश जी कुछ बुनियादी चीजें देखिए, देखिए ऑपोजिशन को भी हम नकार नहीं सकते। हिलाल भाई भी बहुत बहुत सीनियर लीडर हैं, बहुत ही सुलझे हुए नेता हैं और सीजन पॉलिटिशियन हैं। उन्होंने कुछ सवाल उठाया है। उनका कहना यह था कि प्रधानमंत्री अपने भाषण में शौर्य, पराक्रम और पराकाष्ठा की बात करते हुए फोर्सेस को याद कर लेते या फिर ऐसी बातें कुछ दिन नहीं करनी चाहिए थी, उनका यह कहना है। वो इशारा ये कह रहे हैं कि मेरा बूथ सबसे मजबूत, ऐसे प्रोग्राम शायद पोस्टपोन कर देने चाहिए थे।
उनका यह भी कहना है। उनका कहना यह है कि जब भी अपोजिशन के सामने आने की बात हुई तो वहां पर भारतीय जनता पार्टी के नेता बन गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अपोजिशन जो है अपना पीएम ढूंढता रह गया। इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। जवाब दीजिए राकेश जी, जवाब दीजिए, उसका कर्नल साहब आपके पास आऊंगा।
नहीं, देखिए, देखिए पुलवामा, पुलवामा की जब घटना हुई, पुलवामा की जब घटना हुई तो पुलवामा की घटना के बाद एक रैली थी। उस समय भारतीय जनता पार्टी ने उस रैली को किया, प्रधानमंत्री जी ने उस रैली से स्पष्ट संदेश दिया, क्योंकि रैली, पब्लिक रैली में जब भी जाते हैं तो ये पूरे देश के लिए एक संदेश होता है और एक मंच होता है, मीडिया के माध्यम से वो पूरे देश को संदेश देते हैं। और पूरे देश के अंदर जो उस समय आक्रोश था उस आक्रोश को स्वर देने का काम किया प्रधानमंत्री जी ने, यह कहकर के कि पाकिस्तान ने बड़ी गलती कर दी है और इस गलती का खामियाजा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि यह विश्वास देश की जनता को चाहिए था कि भारत के प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं, इस पुलवामा की घटना के बाद प्रधानमंत्री जी का क्या रिस्पांस है। और वो रैली का उपयोग करके उन्होंने देश को संदेश देने का काम किया, पाकिस्तान को संदेश देने का काम किया, पूरे वैश्विक समुदाय को संदेश देने का काम किया।
क्या उसके बाद उद्घाटन भी करने थे उनको? क्या उद्घाटन करके भी वो ये काम कर रहे थे?
और उसके बाद प्रधानमंत्री की भूमिका के रूप में एयर स्ट्राइक का निर्णय करना और एयर स्ट्राइक के लिए तैयारी करना, रात भर उसकी, उसकी योजना बनवाना और एयर स्ट्राइक के बाद राष्ट्रपति भवन में जाकर के पुरस्कार वितरण में शामिल होना, उसके बाद चूरू की रैली करना, पूरे जीवन अपनी जो दिनचर्या है उसको रूटीन रूप में रख के स्थापित करना कि देश में किसी तरह का कोई संकट नहीं है, देश कहीं भी रुकेगा नहीं।
क्या जो उन्होंने मेट्रो के उद्घाटन किए उसमें भी यही काम था?
और उन्होंने इसीलिए कविता में कहा भी कि मैं देश नहीं झुकने दूंगा, मैं देश नहीं रुकने दूंगा। लेकिन राहुल गांधी जी का स्वर क्या है? नहीं, हम सीडब्ल्यूसी की मीटिंग कैंसिल कर देंगे। सीडब्ल्यूसी की मीटिंग कैंसिल करने से भारत में कौन सी ऊर्जा का संचार हुआ है और क्या इससे पाकिस्तान डर गया है? यह कौन सी कूटनीतिक चाल थी, यह कौन सी राजनीतिक चाल थी?
नहीं नहीं, I object sir, I object.
वास्तविकता में आप देश में घबराहट का वातावरण बनाना चाहते हैं। हम पूरी तरह से, हम पूरी तरह से इस देश में लोग ऊर्जा के साथ काम करें, क्योंकि देश में एक सक्षम प्रधानमंत्री है, देश में एक सक्षम व्यवस्थाएं हैं, सक्षम सेना है, सक्षम उपकरण है हमारे पास, और हम पाकिस्तान को नाको चने चबवा सकते हैं। यह हमने करके दिखा दिया है। अभिनंदन जब से हिरासत में पा-, पाकिस्तान की गया, तब से विंग कमांडर अभिनंदन की हिरासत के बाद पूरे विपक्ष ने जिस प्रकार से प्रधानमंत्री के विरुद्ध एक लगातार हमला बोला, आज उनके मुंह शांत हो जाने चाहिए थे। आज उनके मुंह से तो कम से कम प्रधानमंत्री के लिए प्रशंसा के कुछ शब्द निकलने चाहिए थे, लेकिन पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की प्रशंसा तो कर रहे हैं, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री की प्रशंसा नहीं हो पा रही है।
किसने बोला हमला? किसने बोला हमला? किसने बोला हमला? बिला बात, यही इसको कहते हैं राजनीतिकरण। सच, झूठ, सही, गलत, आप जो चाहे बोलेंगे।
अरे भाई, आज कांग्रेस पार्टी का ट्वीट देखिए, आज कांग्रेस पार्टी के ट्वीट्स देखिए, कांग्रेस पार्टी के नेता रणदीप सुरजेवाला का बयान देखिए।
किसने प्रधानमंत्री के खिलाफ एक भी शब्द बोला है जिस वक्त जो है वो पायलट के साथ ये हुआ है? सब देखे हमने, कोई किसी ने नहीं कहा, एक एक भी कांग्रेस के किसी भी प्रवक्ता ने नहीं कहा, किसी नेता ने नहीं कहा, हमारे अध्यक्ष ने नहीं कहा, हमारे जनरल सेक्रेटरी ने नहीं कहा, किसने कहा?
नहीं नहीं, आपको क्या आपत्ति है? अगर भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक दल के तौर पर अपना कार्यक्रम जिसकी एक महीने से कार्यकर्ताओं ने तैयारी की है वो कार्यक्रम संचालित कर रहे हैं, तो आपको पीड़ा किस बात की है?
ठीक है, ठीक है। अब बाकी, अब बाकी कुछ गेस्ट के पास भी, अब बाकी कुछ गेस्ट के पास भी चलता हूं।
आप किस बात से पीड़ित हो गए? क्या भारत के भारतीय राजनीति में सभी
नहीं, लेकिन आपके
ठीक है राकेश जी,
राजनीतिक.
जो है वो विपक्ष
दलों को हाथ पर हाथ धरकर बैठ जाना
हिलाल जी,
से बात
चाहिए?
हिलाल जी जल्दी रिबट कर लीजिए, बाकी गेस्ट के पास भी
करने के लिए प्रधानमंत्री के पास वक्त नहीं था,
नहीं नहीं,
जाना है मुझे।
विपक्ष को संबोधित करने का वक्त
प्रवक्ता के नाते मेरा दायित्व
ठीक है,
नहीं था प्रधानमंत्री के पास।
है कि मैं पार्टी का पक्ष रखूं, तो क्या हमको इस समय अपने दायित्व का निर्वहन करना बंद करना चाहिए?
ठीक है। हिलाल जी, हिलाल जी,
हिलाल भाई, आप अपनी पार्टी के प्रवक्ता हैं, आपका दायित्व है आप अपनी पार्टी का पक्ष रखें।
हाँ, हिलाल भाई, हिलाल भाई कुछ कुछ चीजों का जवाब दीजिए।
मैं अपनी पार्टी का प्रवक्ता हूं, मेरा दायित्व है मैं मेरी पार्टी का पक्ष रखूं।
हिलाल भाई कुछ चीजों का जवाब दीजिए।
इसका मतलब यह नहीं है कि देश में ऐसे हालात हैं तो हम अपना अपना दायित्व निर्वहन करना बंद कर दें।
राकेश जी का कहना यह है कि कांग्रेस की तरफ से, कांग्रेस की तरफ से इस तरह का भय का माहौल पैदा करने की कोशिश की गई। राकेश त्रिपाठी जी का इशारा रणदीप सिंह सुरजेवाला के उस बयान की तरफ भी है कि छप्पन इंच की छाती कहां पर चली गई। इनका इशारा जो है राहुल गांधी के उस बयान का भी है। 21 विपक्षी दलों की बैठक के बाद संसद परिसर के बाहर आकर के यह कहा गया स्टैब्लिशमेंट की तरफ से पुलवामा के शहीदों का राजनीतिकरण करने की कोशिश की जा रही है। इस तरह के बयान भी दिए गए, भय का माहौल आप लोगों ने बनाया, ऐसा आरोप आपके ऊपर लगाया जा रहा है, जवाब दें आप। फिर उसके बाद आता हूं कर्नल साहब आपके पास।
अब बहुत ही बहुत ही राशिद साहब, बहुत अफसोसनाक ये बात कही गई। ये भय का वातावरण कौन सा बनाया गया? अगर अगर जिस वक्त पुलवामा की घटना हुई है उस वक्त प्रियंका जी ने अपनी पीसी को पोस्टपोन कर दिया, दो मिनट का शांति रखा उन लोगों के आदर में, तो क्या वो भय का वातावरण था?
हम्म,
अगर ये भय का वातावरण है तो कांग्रेस करती रहेगी।
ठीक है,
हमारे जब कभी भी सैनिक शहीद होंगे हम दो मिनट का मौन रखेंगे, हम उस वक्त राजनीतिकरण नहीं करेंगे, हम उस वक्त अपने प्रधानमंत्री को ढूंढेंगे।
ठीक है, ठीक है। अब बाकी लोग के पास भी चलते हैं। अब अब डिबेट को बाकी, जी जी,
और अगर प्रधान, एक सेकंड बस, और अगर प्रधानमंत्री जो है वो विपक्ष को नहीं मिलेंगे तो विपक्ष कहेगा आइए हमसे वार्ता कीजिए।
हाँ,
आपके पास प्रधानमंत्री का उत्तरदायित्व है, आप उसको निभाइए, आपको वो करना होगा। अगर सीडब्ल्यूसी की मीटिंग जो है वो हम नहीं आ, करते हैं तो उसके पीछे भय का वातावरण अगर किसी को दिख रहा है तो वो अफसोसनाक है। अगर सीडब्ल्यूसी की मीटिंग इससे नहीं कर रहे हैं कि वहां पर इस वक्त देश को राजनीति की आवश्यकता नहीं है, एकजुटता की आवश्यकता है। निश्चित रूप से सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में हम राजनीतिक बातें जो करेंगे तो उसका प्रभाव पड़ता है। हमको अपने प्रधानमंत्री के साथ खड़ा होना था, लेकिन प्रधानमंत्री हमको मिले ही नहीं। हमको हमेशा भारतीय जनता पार्टी के एक प्रचारक, एक नेता मिले हैं जो लगातार हर चीज का लाभ उठाते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। समाजवादी पार्टी के नेता विभा शुक्ला भी आ गई हैं, अब से थोड़ी देर के बाद वो हमारे साथ में जुड़ेंगी। एक का एक ऑब्जेक्शन था, एक आपका ऑब्जेक्शन लो, उससे पहले मैं कर्नल चौधरी के पास भी जाना चाहता हूं। कर्नल चौधरी, आपने दो बड़ी पार्टियों का सुन लिया पक्ष, आपने पिछले तीन दिन में क्या कुछ हुआ ये भी आपने देख लिया। पॉलिटिकल नैरेटिव क्या था, क्या है, क्या चल रहा है, इन सभी से आप बेहतर वाकिफ हैं।
I am not colonel
असल में पॉलिटिसाइजेशन कौन कर रहा है, किसने किया?
देखिए राशिद भाई, लगभग 35 मिनट हो गए हैं इस डिबेट को।
राशिद साहब कर्नल चौहान हैं। अच्छा, कर्नल चौधरी आ गए।
आपने बेसिकली दोनों पार्टियों के जो विचार हैं उनके ऊपर ये समय 35 मिनट लगाया।
करेक्ट, कोई और है।
मैं आपके सामने रक्षा विशेषज्ञ के तौर पे ये कहना चाहूँगा कि हम लोग सबसे पहले ये विचार करने के लिए इस डिबेट में बैठे हैं कि क्या आतंकवाद के खिलाफ आज जो हमारी पोजीशन है तीन दिन में, उसमें क्या हमने सब कुछ हासिल कर लिया है जो हम पार्टियों के आपस की लड़ाई में उलझ गए हैं। सबसे पहले ये देखने की बात है कि जब सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी उसके बाद फिर लगातार पाकिस्तान ने हमारे ऊपर नुकसान पहुंचाया और उस नुकसान को सबसे ज़्यादा जो झेलने वाले लोग हैं वो सुरक्षाकर्मी हैं, उनके परिवार हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमें सबसे पहले उन मुद्दों को उठाना चाहिए कि इस स्टेज पे जो पाकिस्तान आज दबाव में है, सरकार ने जो निर्णायक कुछ कदम उठाए हैं उनको फिर पूरे अंजाम तक हम ले चलें।
हम्म।
जो रोल प्ले करना है सुरक्षा सेनाओं ने और जो हमारे पुलिस के लोग हैं, इंटेलिजेंस के लोग हैं, उन सबको मिला के उन सब कदमों को एक इंटीग्रेटेड रूप में हम लोग प्रोजेक्ट करें।
हम्म।
इस पे आप इस मुद्दे को सामने लाएं।
हाँ, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। Captain R Y S Chauhan Lucknow चलते हैं। Captain R Y S Chauhan भी मेरे साथ में हैं। कर्नल चौधरी ने एक बड़ी अच्छी बात उठाई है। उनका कहना यह है कि यहां से अब हम कहां जा रहे हैं आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में। उनका कहना यह है कि स्ट्रेटेजिक लेवल से हमें जो करना था हम उसमें बहुत ही आगे निकल गए। डिप्लोमेटिक चैनल में जो कुछ भी चल रहा है उसमें हम आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं और पाकिस्तान पर दबाव बनाने की और पाकिस्तान को घेरने की कोशिश, या यूं कहें कि हम घेर ही चुके हैं। उनका कहना यह है कि एक इंटीग्रेशन होता है स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, डिप्लोमेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से, बैक चैनल टॉक से, बिहाइंड द कर्टन से, बहुत तरीके से। क्या वाकई में आतंकवाद से निजात पाने के लिए जो रास्ता हमें अख्तियार करना था उसका कोई फ्रेमवर्क तैयार हो गया है, उसका कोई रोड मैप तैयार हो गया है या नहीं हुआ है? कैप्टन चौहान।
देखिए, पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि ये सेना, सरहद और सुरक्षा के जो मामले होते हैं इसमें कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। पहली बात, कुछ ऐसा करें जिससे हमारी सेनाओं का मनोबल ऊंचा रहे, क्योंकि हमारी सेनाओं को भी इसकी खबर मिलती है कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज और कैसे डिबेट्स हो रहे हैं यहाँ पे। जो सरहद की सुरक्षा है, देश की सुरक्षा है, वो हमारी सेनाओं को देखना है और वो बखूबी अपनी जिम्मेदारी को निभा रही हैं। पूरे देश को आश्वस्त होना चाहिए। और आज ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारी तीनों सेनाओं के प्रवक्ताओं ने बता दिया, स्पष्ट कर दिया है कि हम सब मुस्तैदी से अपना कार्य कर रहे हैं, तैयार हैं, करते रहेंगे। और हमारा मुद्दा जो है आतंकवाद को समाप्त करना है।
मात्र बदला नहीं, बदला तो एक बहुत छोटी सी बात है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
हम आतंकवाद का सफाया चाहते हैं और आतंकवाद के सफाया के लिए जो भी कार्रवाई जरूरी होगी वो की जाएगी।
हम्म, ठीक है, ठीक, ठीक कैप्टन साहब, ठीक है, ठीक है, point clear, point clear, point clear, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
इसके लिए सेना हमारी तत्पर है।
आपका ऑब्जेक्शन लूंगा मैं, एक ही आपका ऑब्जेक्शन लूंगा, आप रहें संयम के साथ में। समाजवादी पार्टी के नेता विभा शुक्ला भी मेरे साथ में जुड़ गई हैं। विभा, बहुत ही जबरदस्त तरीके से और बहुत ही सब्सटैंशियल तरीके से दो बड़ी पार्टियों के बड़े प्रवक्ताओं ने पिछले आधे घंटे में अपनी बात रखी। आप अभी अभी हमारे साथ में जुड़ी हैं। अखिलेश यादव के दो ट्वीट्स हैं जो आठ घंटे के अंदर, पिछले पिछले आठ घंटे के अंदर आए हैं, गौर से सुनिएगा आप। एक छह घंटे पहले यह ट्वीट था, जब देश पायलट की वापसी की दुआ कर रहा है तो बीजेपी के नेताओं की यह रणनीति बन रही है कि इसका चुनावी लाभ कैसे उठाया जाए। यह एक ट्वीट है। और एक और ट्वीट है आठ घंटे पहले, even when our pilot is missing everything, even national security is seen through the lens of public relations and votes. बस ये पूछना चाहूंगा, अब अभिनंदन भी वापस आ रहे हैं, पाकिस्तान को करतूत के सबूत भी दिखा दिए गए हैं, आर्मी नेवी एयरफोर्स की ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो गई है, अखिलेश अब खुश है ना, सेटिस्फाई है या नहीं है?
देखिए, मैं सबसे पहली बात कहना चाहूंगी, पूरा देश आज ना कोई पार्टी बात करेगी ना कोई पार्टी का नेता बात करेगा। मैं कहूंगी अभिनंदन जी जिस समय जो आर्मी ने शौर्य का काम किया है, जो आज जो है हमारे पायलटों ने जो पाकिस्तान के अंदर घुस के अपनी दमदारी की बात की, तो पूरा देश गर्व है। मैं कहूंगी अखिलेश जी भी पूरे गर्व से बोल रहे हैं।
हम्म
जहां तक अभिनंदन के वापस आने की बात है तो उन्होंने एक बड़े नेता होने के नाते कहा था कि वो सकुशल वापस आए और उसकी शुभकामनाएं भी थी। और आज भी जब वो वापस आएंगे तो पूरा देश, मैं कहूंगी आज कोई पार्टी का नेता बात नहीं कर रहा है, देश बात कर रहा है कि हमारा एक एक पायलट सुरक्षित रहे, हमारा सैनिक सुरक्षित रहे, हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित रहे और हम हमेशा ऐसे ही सीना चौड़ा करके देखते रहें किसी के सामने। हमें, मुझे लगता है कि हमारी जो सेना है, हमारा जो पावर है और हमारे देश में जो नौजवान है और जो मीडिया है, वो सब आज गर्व महसूस करिए।
हम्म
कोई इसमें निसंदेह, कोई संकोच की बात नहीं कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। मुझ, मैं एक सैनिक की बेटी हूं और मैं बार बार कहूंगी कि देश गर्व से उसका सीना चौड़ा है कि मुंह तोड़ जवाब दिया।
हम्म हिलाल जी, मजबूत स्टेट्समैन क्या होता है?
जी। देखिए, ये एक ये एक बहुत बहुत बड़ी चर्चा है। कुल मिलाकर के ये है कि इस वक्त हम कोई भी ऐसा एक भी शब्द अपने प्रधानमंत्री के लिए नहीं कहना चाहेंगे। देखिए, हम नरेंद्र मोदी जी से लड़ सकते हैं, हम भारतीय जनता पार्टी के नेता से लड़ सकते हैं, लेकिन इस वक्त हम अपने प्रधानमंत्री से बिल्कुल नहीं लड़ेंगे।
हम्म हम्म
हम उनकी शान में एक शब्द ऐसा नहीं बोलेंगे कि आगे चल करके ये हो कि हमने अपने प्रधानमंत्री के लिए कुछ कहा है।
हम्म
आप नरेंद्र मोदी जी के लिए कोई सवाल पूछिए, नरेंद्र मोदी जी जो प्रचारक है उनके लिए सवाल पूछिए, जो भारतीय जनता पार्टी के नेता उनके लिए सवाल पूछिए, हम उनका जवाब
कैसी बार बार बात कर रहे हैं? अरे भाई, हम राहुल गांधी जी को कहेंगे, कांग्रेस अध्यक्ष को नहीं कहेंगे।
अरे जो कांग्रेस अध्यक्ष है वही राहुल गांधी है, जो नरेंद्र मोदी है वही प्रधानमंत्री है। क्यों बार बार आप स्वीकार नहीं करना चाहते? क्या नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं है? ये कब तक आप नहीं मानेंगे?
अरे भाई, प्रधानमंत्री जी, आप आप डेफिनेशन गलत दे रहे हैं, आप डेफिनेशन गलत दे रहे हैं भाई।
आप कब तक राहुल गांधी जी को प्रधानमंत्री मानना चाह रहे हैं?
प्रधानमंत्री जी पूरे देश का नेतृत्व कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी जी एक व्यक्ति हैं।
भाई मैं कोई डेफिनेशन नहीं दे रहा हूं, मैं बता रहा हूं, जानकारी दुरुस्त करिए।
आप लोग क्या बात कर रहे हैं?
वो सिर्फ बीजेपी
आपको, आप,
देश की जनता ने 2014
का कर रहे हैं,
आप क्या बात कर रहे हैं?
मई में
हमको अपनी बात पूरी
आपको बात
नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री अपना चुना था।
कर लेने दीजिए। वो सिर्फ वो सिर्फ बीजेपी, वो सिर्फ एक बीजेपी के नेता मात्र हैं और प्रधानमंत्री हमारे हैं। वो नेता आपके हैं,
हमारे हैं।
ठीक है,
वो प्रचारक आपके हैं, वो सदस्य भारतीय जनता पार्टी के और प्रधानमंत्री वो हमारे हैं।
ठीक है, आप तीनों सुधीजन, आप तीनों सुधीजन, हाँ ठीक है, ठीक है हिलाल भाई, राकेश जी, विभा जी, आप तीनों ही सुधीजन, एक बार जरा एक तटस्थ पत्रकार को भी सुन लीजिए।
ये फर्क है, इस फर्क को समझिए।
एक ही आप बोल सकते हैं, आपका कोई ऑब्जेक्शन था बीच में?
देखिए मैं आपको बताऊं, ये तीन दिन में जो इतना महान काम हुआ है, इसके लिए सरकार, विपक्ष और सवा सौ करोड़ की जो जनता है, सेना, हर एक आदमी को मैं बधाई दूंगा, सबका कंट्रीब्यूशन है। फर्क मैं ये देख रहा था, जिस हिसाब से बीजेपी के नेता और कांग्रेस के नेता आपस में छीना झपटी मचाए हुए हैं। मैं एक बड़ा टेक्निकल चीज बोलता हूं सर, एक जब गवर्नमेंट होती है, कोई भी प्राइम मिनिस्टर है, उसका काम केवल ये नहीं है कि वो पूरा सेना की गतिविधियों को मैनेज करे, उसका काम ये भी होता है कि उसका बिहेवियर ऐसा हो कि देश पैनिक ना हो, देश में कियास्क ना हो। हिलाल साहब जो चीज बोल रहे हैं, ये क्यों नहीं किया, ये करना चाहिए था, जो हिलाल साहब बोल रहे हैं वही ठीक काम पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कर रहे थे।
हमने कब कहा, हमने कब किया?
पूरा पाकिस्तान में एकदम कियोस्क मच गया सर, सारे हवाई अड्डे वहां के बंद हो गए।
हमारे मुंह में शब्द मत रखिएगा, हमारे मुंह में कोई भी शब्द मत रखिएगा।
एक बहुत रिस्पॉन्सिबल
हमने कोई प्रश्न नहीं किया है,
ठीक है,
बिहेवियर एक लीडर को करना होता है
हमारे मुंह में कोई शब्द मत
आ, ठीक है,
ताकि देश में पैनिक स्थिति ना आए।
रखिए। आप आप अपना नैरेटिव अपने हिसाब
ये चीज
उपेंद्र पांडे भी बोलना
से तय कीजिए,
इमरान खान कर रहे थे,
चाहते हैं, लेकिन उससे
हमारा
आपने देख लिया
पहले उपेंद्र जी आ रहा हूं, उपेंद्र आ
नाम लेकर के मत तय कीजिए।
कंडीशन क्या है।
आप आपको जो भी नैरेटिव करना है आप अपने नाम से कीजिए।
रहा हूं आपका, एक बार हिलाल जी को सुन लीजिए,
आप
हिलाल जी को सुन लीजिए एक बार।
अरे
हमको क्यों लेकर के आते बीच में?
ठीक है, ठीक है,
अच्छा बोलिए हिलाल साहब, बोलिए आप,
हमने कौन सा कहा है,
ठीक है,
बोलिए
हमने कब कहा कि प्रधानमंत्री को क्या करना चाहिए क्या नहीं
एक बार हिलाल जी को सुन लीजिए,
बोलिए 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 आप।
करना चाहिए? हमने कब आज सवाल किया कि प्रधानमंत्री को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए?
हिलाल जी को सुन लीजिए।
हमने प्रधानमंत्री के किस कर्तव्य के आगे जो है प्रश्न चिन्ह लगाया है?
सर आप अभी तो बोल रहे थे ना कि फोटो खिंचा रहे हैं, वहां
नहीं नहीं,
ठीक है,
ये कर रहे हैं, वो कर रहे
क्या करना
आपने सुना
हैं।
चाहिए यही बता दीजिए।
ही नहीं है,
ये जो चीजें आपने डिमांड
नहीं नहीं, अच्छा बता
आपने सुना ही
की,
दीजिए।
नहीं है,
वही चीजें इमरान खान कर रहे थे, बार बार
नहीं नहीं, मैं राशिद भाई, मैं राशिद भाई
आपने सुना ही नहीं
उछल
निवेदन कर रहा हूं,
है।
कूद मचा रहे थे इमरान खान।
आपकी डिबेट में
आप एक, आप
आपने देखा कि
हिलाल भाई बता दें कि
एक, आप एक
पाकिस्तान पूरा कैसे
राहुल गांधी जी
माइंडसेट के साथ
पैनिक हो गया, कैसे
ठीक है,
आए
प्रधानमंत्री होते तो क्या
कंडीशन हो गया।
हैं और वैसे ही
करते,
ओवरलैप नहीं करते।
बोलना है।
और ये क्या अपेक्षा कर रहे हैं, ये क्या अपेक्षा कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री क्या करे?
आपने पहले से ही शब्दों का चयन कर रखा है और उन्हीं शब्दों का आपको प्रयोग करना है।
नहीं नहीं सर, देखिए आप दोनों लोग
अच्छा ठीक है, हिलाल भाई, हिलाल भाई एक मिनट, एक एक मिनट, एक एक मिनट। हिलाल भाई, राकेश त्रिपाठी जी, राकेश त्रिपाठी जी एक सवाल करना है।
नहीं नहीं, मैं हिलाल भाई निवेदन कर रहा हूं, आप आप लाइव डिबेट में बताइए कि प्रधानमंत्री जी को क्या करना चाहिए।
हाँ, राकेश त्रिपाठी जी एक सवाल करना है कि आप ये बताएं कि प्रधानमंत्री जी को क्या करना चाहिए, और मैं बल्कि दो सवाल कर रहा हूं, क्या नहीं करना चाहिए ये भी बता दीजिए, डूज एंड डोंट्स दोनों ही चीजें एक बार बता दीजिए आप। विभा जी उसके बाद आ रहा हूं आपके पास, उपेंद्र आ रहा हूं।
सर सिर्फ हम एक लाइन कहेंगे जो जो हम लगातार बोल रहे हैं कि ये वो समय है जब प्रधानमंत्री जी को प्रधानमंत्री रहना चाहिए।
हाँ हम्म,
कुछ दिनों के लिए उनको अपना जो भारतीय जनता पार्टी के नेता और प्रचारक होकर के जो सियासत है उससे कुछ दिन अपने को अलग रखें।
ठीक है, ठीक है,
हम सियासत और ये सारे काम करते रहेंगे, अभी देश को प्रधानमंत्री की आवश्यकता है।
हमारे वीर, ठीक है लाल जी, एक वीर रस के कवि हैं उपेंद्र पांडे, काफी देर से उनकी भावनाएं हिलोरे मार रही हैं, मुझे ब्रेक लेना है, उससे पहले वीर रस की एक कविता हो जाए, बहुत छोटी सी कविता सुनाइएगा, बड़ी अच्छी कविता। उपेंद्र।
सबसे पहले तो जो अभिनंदन जी हैं उनके शौर्य में मैं बात करता हूँ, हमारे वीर जवानों के शौर्य में चार पंक्तियाँ कि वतन के वास्ते ही तो वतन की लाज रखते हैं, वतन के वास्ते ही तो वतन की लाज रखते हैं, शिराओं में यहाँ भर कर के हम फौलाद रखते हैं, करे लाखों यत्न दुश्मन के भारत झुक नहीं सकता, कफन हम बांधते सर पर तिरंगा ताज रखते हैं, कफन हम बांधते सर पर तिरंगा ताज रखते हैं।
ठीक है, इसी कविता, इसी मजबूत कविता के साथ, वीर रस की जबरदस्त कविता के साथ मैं दो मिनट का छोटा सा ब्रेक लेता हूं। हिलाल नकवी ने जो एक सवाल उठाया है कि ऑपोजिशन ये चाहता है, कांग्रेस पार्टी ये चाहती है कि कुछ दिन बीजेपी के बहस नेता न बन करके प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने रहें, ये कहना है कांग्रेस का, हिलाल नकवी का ये कहना है। इस पर क्या टेक है राकेश त्रिपाठी का? बाकी सभी गेस्ट के पास मैं जाऊंगा। दो मिनट का छोटा सा ब्रेक, जहां से डिबेट को हम छोड़ करके गए थे ब्रेक पर, सीधे राकेश त्रिपाठी के पास में चलते हैं। राकेश जी, हिलाल नकवी का यह कहना था ब्रेक पर जाने से पहले कि कुछ दिन के लिए अपोजिशन ये चाहता है कि नरेंद्र मोदी प्रचारक और कार्यकर्ता की बजाय सिर्फ पीएम बन करके रहें, क्योंकि इस वक्त बहुत सेंसिटिव वक्त चल रहा है देश के लिए, देश की एकता अखंडता के लिए, संप्रभुता के लिए, स्ट्रैटेजिक लिहाज से।
नहीं, देखिए, कांग्रेस वास्तविकता में यही नैरेटिव सेट कराना चाहती है कि देश एक सेंसिटिव समय में चल रहा है, देश में एक ऐसा वातावरण है जिसमें बहुत कुछ ऐसा घटना घटने वाली है, ऐसा एक मैसेज क्रिएट करने का काम करें। लेकिन आप निश्चिंत रहिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, देश में किसी प्रकार का पैनिक क्रिएट नहीं होगा क्योंकि देश सुरक्षित मजबूत हाथों में है।
फिर पॉलिटिक्स, अरे नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं है सर।
मैं निदा फाजली का एक शेर पढ़ूंगा। निदा फाजली एक शेर में कहते हैं कि हर आदमी में होते हैं दस बीस आदमी, जिसको भी देखिए कई बार देखिए।
मजबूर कर देते हैं आप बोलने के।
मैं भारतीय जनता पार्टी के नेता के तौर पर चैनल पर पार्टी का पक्ष रख रहा हूं, लेकिन इसके साथ साथ में मैं एक अधिवक्ता भी हूं, मैं अपने पुत्री का पिता भी हूं, मैं अपने पत्नी का पति भी हूं, मैं अपनी मां का बेटा भी हूं। अलग अलग प्रकार की भूमिकाएं होती हैं और इन भूमिकाओं से अलग अलग व्यक्ति को अलग अलग नहीं किया जा सकता है। बार बार यह कहना कि वो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री रहे, वो नरेंद्र मोदी भाजपा के नेता ना हो जाए, ये क्या अभिप्राय है भाई? जो प्रधानमंत्री हैं वही नरेंद्र मोदी हैं और जो नरेंद्र मोदी हैं वही भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं।
इस वक्त इस वक्त आप एक पिता की तरह हैं, अधिवक्ता की तरह हैं या प्रवक्ता की तरह हैं?
हिलाल भाई,
तो भारतीय जनता पार्टी की
राकेश जी, इस
हिलाल भाई,
आइडियोलॉजी के आधार पर
वक्त आप
हिलाल भाई, राकेश
हमने
यहां पर एक
त्रिपाठी
जो जो
प्रवक्ता की तरह है, पिता
जी ने,
संकल्प लिया था, हम
की तरह है
हिलाल भाई,
जिस संकल्प के आधार पर सरकार में आए हैं, उस संकल्प के आधार पर हम बात
या आप एक अधिवक्ता की तरह हैं?
हिलाल जी, हिलाल जी, राकेश त्रिपाठी जी ने निदा
कर रहे हैं।
नहीं, वो आप
फाजली को याद किया है, आप भी फैज फराज को याद कर सकते हैं। हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन की जिसका वादा है, जो लौहे अजल में जिंदा है, हम देखेंगे, ऐसा कुछ गा बोल सकते हैं आप।
वादा है। नहीं राशिद साहब, आपने कह दिया अपने आप में वो काफी है।
नहीं, मैं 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 राशिद भाई एक बात और जोड़ूं, मैं एक बात और जोड़ूं। देखिए देखिए एक एक अपेक्षा देश को थी कि पुलवामा पुलवामा अटैक के बाद देश को रिस्पॉन्ड करना चाहिए,
और इस चीज के ऊपर, इस चीज पे भारतीय जनता पार्टी के पास कोई जवाब नहीं है, वो कुतर्क कर रहे हैं।
हाँ, हिलाल जी को सुन लेते हैं, राकेश जी, हिलाल जी को अब सुन लेते हैं।
देश को देश को एक प्रतिक्रिया व्यक्त करनी चाहिए और आज देश ने वो प्रतिक्रिया व्यक्त की है, राजनीतिक तौर पर भी, कूटनीतिक तौर पर भी, आर्थिक तौर पर भी।
हाँ, हिलाल जी को सुन लेते हैं, क्योंकि हिलाल जी उतने ही अजीज हैं जितने प्यारे आप हैं मेरे लिए, और मैं चाहूंगा नहीं कि आप सब में से कोई भी नाराज हो इस बात के लिए कि उन्हें प्रॉपर बोलने का मौका नहीं दिया गया। और आप सबकी इतनी इज्जत है कि मैं, अगर आप कहेंगे तो दो चार पांच मिनट के लिए डिबेट बढ़ा भी दूंगा, अगर आप लोगों में से किसी को भी ये लगेगा कि आपने अपना पॉइंट अभी तक नहीं रखा। हिलाल जी आप बोल सकते हैं, रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, विभा जी उसके बाद आप।
नहीं राशिद साहब, हमारा सिर्फ एक बहुत ही बहुत छोटा सा है। आ, राकेश त्रिपाठी जी जो है हमारे बहुत अच्छे दोस्तों में छोटे भाई की तरह हैं और बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के, लेकिन इस वक्त वो इस बात को समझने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि वो खुद जानते हैं कि आज वो यहाँ के ऊपर प्रवक्ता के तौर पे बैठे हुए हैं, आज वो यहाँ के ऊपर किसी पिता की तरह नहीं हमसे बात कर रहे हैं, आज वो हमारे पास जो है वो किसी अधिवक्ता की तरह नहीं बात कर रहे हैं। तो जिस वक्त वो इस वक्त है प्रवक्ता के तौर पे, तो प्रवक्ता का अपना धर्म निभा रहे हैं। आप प्रवक्ता की तरह बैठ करके अगर अधिवक्ता का काम ये करेंगे तो आप भी उसके ऊपर आपत्ति करेंगे कि साहब आप अपना प्रचार जो है वो हमारे चैनल पे क्यों कर रहे हो? आप अधिवक्ता हो तो इसका मतलब थोड़ी कि आप यहाँ के अपना प्रचार और प्रसार शुरू कर दोगे हमारे चैनल पर। आप जो है वो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता है, आप भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता की तरह यहाँ बैठिए। तो इस फर्क को बहुत बखूबी समझते हैं राकेश त्रिपाठी जी, बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, लेकिन उनके पास जवाब नहीं है। वो क्या जवाब दें इसका कि जब उन, जब वो खुद देख रहे हैं कि अभी तक की विपक्ष जो है वो इंतजार कर रहा है कि देश का प्रधानमंत्री विपक्ष को कॉन्फिडेंस में लेगा, विपक्ष से बात करेगा, विपक्ष के साथ वार्ता करेगा, वो विपक्ष के अलावा सबके साथ वार्ता कर सकते हैं। वो ये बताना चाहते हैं कि विपक्ष जो है उसकी उनको जरूरत नहीं है, वो ये बताना चाहते हैं कि इस वक्त वो एक तानाशाह की तरह है और उनसे कोई सवाल नहीं कर सकता है। तो निश्चित रूप से सवाल उठेंगे, निश्चित रूप से नरेंद्र मोदी जी जो कि भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, उन पे सवाल उठेंगे।
राकेश जी बात तो ठीक है, राकेश जी बात तो ठीक है। 21 विपक्षी दलों की बैठक हुई, बड़े बड़े नेता आए, क्षेत्रीय क्षत्रप भी आए, मोदी जी को उनसे बात करनी चाहिए थी ना। राहुल जी से बात करते, सोनिया जी से बात करते, ममता बनर्जी, शरद पवार, बहुत बड़े बड़े नेता हैं, अखिलेश, मायावती जी। ऐसे वक्त पे तो सभी से बात की जाती है ना। उसके बाद कर्नल साहब आ रहा हूं आपके पास, जल्दी से राकेश जी बोल रहे हैं क्योंकि विभा जी काफी देर से बोलना चाहती हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल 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 बात की जाती है। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल बात की जाती है। सुषमा स्वराज जी ने सर्वदलीय बैठक में सबके साथ बातचीत भी की है और हमने केवल भारत के अंदर विपक्षी दलों को ही नहीं, हमने तो विश्व के तमाम अलग अलग देश के राजनयिकों से, विदेश मंत्रियों तक से बात की है।
अब कब की,
इसलिए अगर ये कहें कि हम संवाद नहीं कर रहे हैं तो ये गलत है।
कब की, कब की, आप कोई समय बताएंगे आपने कब की
हाँ, लेकिन वो बेचैनी जरूर दिखाई पड़ रही है
ठीक है,
विपक्ष के दलों से बात?
कांग्रेस के नेताओं में, जो बेचैनी इमरान खान में भी है कि नरेंद्र मोदी जी
हम्म,
कमाल की बात है साहब,
हाँ,
से हमको बात करनी है।
कमाल की बात है, मतलब हैरत अंगेज बात है कि इतना सफेद झूठ।
आज ठीक है। बीजेपी बीजेपी का आरोप यह है कि कांग्रेस नेताओं में इमरान खान जैसी बेचैनी नजर आ रही है। विभा जी, समाजवादी पार्टी में चैन है या फिर नहीं है? चैन, सुकून, करार, रिलैक्सेशन।
नहीं नहीं, समाजवादी पार्टी में रामजी लाल सुमन पर क्या स्टैंड है ये भी जरा पूछिए।
समाजवादी,
हाँ
इनका विनोद कुमार सिंह पंडित सिंह के बयान पर क्या स्टैंड है ये भी जरा
अरे
हाँ, बात तो बात तो एकदम
पूछिए। वो साक्ष्य
भाई आप बहुत
ठीक है।
मांग रहे हैं,
उतावले हो रहे हैं,
हाँ
सबूत मांग रहे हैं, ऐसी घिनौनी हरकत
आप बहुत उतावले हो रहे हैं,
विभा जी,
की है जिन्होंने।
लग रहा है कि चोर की दाढ़ी में तिनका है। भाई आप रहने दीजिए। मैं आपको बता दूं, सबसे पहली बात, हमें अपनी सेना के ऊपर पूरा गर्व है।
अरे बिल्कुल उतावले होंगे। अगर अगर भारत की भूमि पर कोई
अच्छा सुनते हैं
अरे
नजर तिरछी करके
राकेश जी,
रहने दीजिए भाई, ये देखिए,
देखेगा तो पूरे उत्साह और उतावलेपन में हम
एकमात्र
अरे भाई क्या
दिखाई पड़ेंगे।
एकमात्र महिला एकमात्र महिला वक्ता है, एक बार सुन लेते हैं उन्हें अच्छे से।
नौटंकी कर रहे हैं भाई आप, अब यही बोलना बाकी रह गया था।
विभा जी बोल रहे हैं।
मैं आपको बताऊं, देखिए, हींग जब होती है, एक पुरानी कहावत है, तो उसको गमकाने की जरूरत नहीं होती, वो अपने आप महकती है। तो राजेश जी जरा भूल गए, ये हमारे ही तरफ के गांव के हैं, लेकिन इनको ये कहावत भूल गई है, तो इनको बताने की जरूरत नहीं है। मैं कहूंगी कि जिस तरीके से ये इतने बड़े शौर्य को छोटे में आंक देते कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, मैं कहूंगी कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं कि पूरे देश का हिंदुस्तानी, मैं कहूंगी वो पूरा पाकिस्तान से लड़ने के लिए तैयार है, नेस्त नाबूद कर देगा।
हींग याद कर लिया आपने, पेट खराब होता है तो हींग याद की जाती है। किसका पेट खराब हो गया विभा जी?
आपको ये शब्द यूज करना चाहिए। आप कौन सी छोटी लेके बात बैठ जाते हैं भाई? हमें अपनी सरकार पे गर्व है, हमें अपनी सेना पे गर्व है, और मैं कहूंगी प्रधानमंत्री जी की जो बात है हम उस पर भी गर्व करते हैं। लेकिन ये बीजेपी के प्रवक्ता को समझाइए कि इतनी बड़े गर्व के दिन को छोटा ना बनाएं, बड़े छोटे दिल वाले लोग हैं ये।
नहीं नहीं,
अरे भाई रामजी लाल सुमन पर भी बताइए ना, आपकी पार्टी के राज्यसभा
सैनिक भी देख रहा है और पाकिस्तान भी देख रहा है।
अरे
अरे
सदस्य रहे हैं
राकेश जी, राकेश
रहन दीजिए, रहन दीजिए,
रामजी लाल सुमन कह रहे हैं
जी,
कुछ बातें दबा दिया करिए, वो पाकिस्तान भी
साक्ष्य दीजिए, प्रमोद कुमार सिंह
राकेश जी,
देखता है, रहन दीजिए,
पंडित सिंह कह रहे हैं फर्जी स्ट्राइक हुई है।
राकेश जी बहुत बड़ा आरोप लगा रही हैं, आपका दिल छोटा है।
रहन दीजिए, आपका दिल बड़ा नहीं है। हम तो सल्यूट मारते हैं अपनी सेना को, लेकिन आप अपने आप को श्रेय लेने में चले जा रहे हैं।
आप राकेश जी शायद आप जवाब दे सकते हैं, उसके बाद कर्नल साहब आप बोलेंगे, एक आप भी बोलेंगे।
नहीं नहीं देखिए,
आप तो श्रेय लेने में चले जा रहे हैं, हम तो
राकेश जी, राकेश जी
नहीं नहीं, मैं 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 बहुत बहुत निवेदन के साथ कहूंगा, मैं बहुत निवेदन के साथ कहूंगा और इस बात का एहतराम करते हुए कि वो अकेली महिला प्रवक्ता इस पैनल पर है, मैं बहुत विनम्रता के साथ कहूंगा, देखिए बात बात जब देश के स्वाभिमान की हो, जब बात देश की सुरक्षा की हो, तो दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके आना चाहिए।
सल्यूट देते हैं। आप श्रेय लेने में चले जा रहे हैं भैया, हमने किया, सेना ने किया। देश की महिलाएं रानी लक्ष्मीबाई हैं, ये ध्यान रखिएगा, उनको कमजोर मत समझिएगा।
अखिलेश यादव जी ने जिस प्रकार से आज प्रधानमंत्री की आलोचना करना प्रारंभ किया, हम बिल्कुल आपत्ति व्यक्त नहीं करेंगे। अगर अखिलेश यादव जी पार्टी की कोई बैठक कर रहे हैं तो हम आपत्ति व्यक्त नहीं करेंगे कि ऐसा ऐसा हालात है इसमें वो पार्टी की बैठक ना करें।
देश की महिलाएं रानी लक्ष्मीबाई हैं और देश की तरफ कोई आंख उठा के देखेगा तो महिलाएं कतई पीछे नहीं उठेंगी।
अरे बिल्कुल पार्टी की बैठक करिए,
आप छोटी बात करना
ठीक है,
अखिलेश
बंद कर दीजिए बस।
आप सभी के बीच कर्नल चौधरी भी कुछ बोलना चाहते हैं, कर्नल चौधरी भी कुछ बोलना चाहते हैं।
यादव जी पार्टी की बैठक नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे भाई? वो एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो पार्टी की बैठक कर सकते हैं,
हाँ कर्नल चौधरी,
सेना ने
पार्टी की मीटिंग करेंगे।
कर्नल चौधरी,
बड़ा काम किया है, उसको सल्यूट,
जी।
आ, जब नेशनल सिक्योरिटी की बात आई तो यहाँ पर हींग भी आ गया, यहाँ पर अपना गांव भी आ गया, वक्ता प्रवक्ता नेता शेरो शायरी सब कुछ आ गई, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि मौजूदा दौर में जहां पर हम हैं वहां आगे निकल करके क्या आतंकवाद के खिलाफ हमारी लड़ाई कहीं पर जा रही है, आप इस चीज को याद कर रहे हैं?
समाजवादी पार्टी की तरफ से सल्यूट, लेकिन बीजेपी वाले छोटी बात करना बंद करें।
देखिए, मैं चूंकि ये बहुत गंभीर विषय है आतंकवाद, इसको हम हींग और फिटकरी से नहीं तोल सकते हैं। किसी के के ऊपर या सीआरपीएफ के ऊपर हमला होता है तो हम बहुत कीमती जवान और उसके परिवार के जो ऊपर नुकसान होता है उसको झेलते हैं।
ठीक है,
तो हमें आज ये पूछना चाहिए, जो भी सरकार में लोग हैं, क्या हम उन सब कदमों को उठाने के लिए हमने प्रयास किया है जिससे आतंकवाद की आने वाली जो घटनाएं हैं
बात ही नहीं समझ पाए।
हम्म,
उनको हम रोक पाएंगे? सेना जो लड़ रही है, एयरफोर्स, आर्मी के और नेवी का जो कोऑर्डिनेशन है, इसने बहुत अच्छा काम किया है पिछले तीन दिनों में।
हम्म,
लेकिन जो बाकी एलिमेंट्स हैं, जिनमें पुलिस है, इंटेलिजेंस एजेंसी है और हमारे देश के अंदर स्पेशली जम्मू कश्मीर के अंदर जो एलिमेंट्स तो आतंकवाद को सपोर्ट करते हैं, उनके खिलाफ हमारे क्या कदम हैं, उन पे चर्चा करें, उन पे सरकार की क्या कार्रवाई है।
हम्म, हम्म, हाँ, ठीक है, ठीक है, हम्म, हम्म,
जंतर मंतर पे जो आंदोलन पे लोग बैठे थे उन्होंने पोस्टपोन किया, उनके क्या मुद्दे, क्योंकि इनसे सेना का मोराल अप डाउन होता है।
हम्म। राकेश जी आ रहा हूं आपके पास, आता हूं। हम्म, ठीक है, मैं चूंकि, चूंकि डिबेट बिल्कुल अपने अंतिम दौर में है तो अपने अंतिम दौर में क्विक राउंड अप लेते हुए मैं चलता हूं, आ रहा हूं आपके पास भी पांडे जी।
तो आप इन मुद्दों को सामने लाएं, मेरा ये कहना है।
आ, मैं क्विक राउंड अप लेते हुए चलता हूं ताकि हर कोई अपनी बात कह सके। Captain R Y S Chauhan, अंत में अगर आप कोई क्लोजिंग कमेंट देना चाहें तो, उसके बाद हिलाल जी आपके पास आ रहा हूं। कैप्टन चौहान।
देखिए, अभी कर्ण चौधरी ने कर्ण चौधरी ने कहा कि जो हमारे सेंसिटिव इश्यूज हैं अभी उस पे तरजीह देनी है, उसको तवज्जो देनी है, निश्चित यही होना चाहिए और ये बहुत अच्छी बात होगी।
हम्म हम्म
अभी जो मैं डिबेट सुन रहा था इसमें एक अच्छी बात उभर के आई कि सरकार पे किसी को संदेह नहीं है, शक नहीं है और सरकार जो कार्रवाई कर रही है, जो हमारा शीर्ष नेतृत्व कर रहा है, उस पे किसी को शक संदेह नहीं है।
हम्म
ये अच्छी बात है।
ठीक है।
लेकिन अन्य चीजों पे चर्चा करने के बजाय अगर उससे भी बाज आए तो अच्छा लगेगा, वो सेना का मनोबल और भी ऊंचा होगा। अभी और भी बहुत आवश्यक बातें हैं जिसमें हमें चर्चा करनी है और निर्णय लेना है।
ठीक है, ठीक है, एक है,
राशिद, मैं एक ही चीज
जब इस तरह के मुश्किल हालात
एक है,
बोलूंगा एक लाइन में कि
होते हैं तो
क्या अब हम
ऐसे
जनता को भी सजग रहने
डिसाइसिव हुए हैं या नहीं हुए हैं?
नहीं नहीं देखिए
की जरूरत होती है।
कैप्टन चौहान ये कहना चाहते हैं कि हमें डिसाइसिव होना पड़ेगा, क्या हम डिसाइसिव हुए हैं या नहीं हुए हैं?
हम।
नहीं नहीं देखिए, मैं एक ही लाइन बोलूंगा क्लोजिंग कमेंट में कि ऐसे चुनौतीपूर्ण समय में भारत के लोकतंत्र ने, और मैं किसी पार्टी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि ये केवल एक राजनीतिक पार्टी की उपलब्धि नहीं है, भारत के लोकतंत्र ने और लोकतंत्र के जितने भी अवयव या कंपोनेंट होते हैं, सेना हो गई, पब्लिक हो गई, पक्ष हो गया, विपक्ष हो गया, पुलिस हो गई, इतना जबरदस्त प्रदर्शन किया है इन तीन दिनों में। इसीलिए तो हम बोलते हैं कि हम महान है, हमारा लोकतंत्र महान है, भारत देश महान है।
हम्म
यही दिखाता है नेशनल इंटीग्रिटी, यानी अनेकता में एकता जो है वो ये इन तीन दिनों में पूरी दुनिया को दिख गई। हमारे मत अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन चुनौतीपूर्ण समय में देश के लिए सब लोग एकीकृत तरीके से काम करते हैं। मैं सबको बधाई देता हूं। ये सफलता केवल भारतीय जनता पार्टी या भारत सर, भारत सरकार का कॉन्सेप्ट क्या है सर? 120 करोड़ लोग उसमें निहित है, पक्ष विपक्ष हर अवयव हर अंग भारत सरकार में निहित है। तो केवल ये बोलना कि बीजेपी भारत सरकार है, ये कॉन्सेप्ट गलत है सर।
हम्म
भारत सरकार का मतलब है 120 करोड़ लोगों का संगम, जिसमें पक्ष विपक्ष सेना वगैरह सब है।
डेफिनेटली।
तो ये एक संगठित रूप से ये प्रयास था।
ठीक है, अब हिलाल जी, अब हिलाल जी के पास चलते हैं, हिलाल जी के पास में चलते हैं।
ये बहुत अच्छी बात कही आपने।
एक मिनट, कर्नल चौधरी।